दोस्तों नमस्कार, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं किसी भी फ़ोन में आप माउस को कनेक्ट कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं किस तरह से वायरलेस माउस को आप अपने android phone में कनेक्ट कर सकते हैं। पिछले दिनों से मेरा अगर कुछ वीडियो आपने देखा होगा तो मैं माउस का ही इस्तेमाल करके वीडियो बना रहा हूँ। तो अगर आप भी वायरलेस माउस को अपने फ़ोन में कनेक्ट करना चाहते हैं तो इस वीडियो को कहीं भी स्किप मत कीजिएगा, वरना आपको समझ में नहीं आएगा। तो बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप समझिएगा। तो चलिए मैं आपको इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस बताता हूं और कहां से ये आपको माउस मिलेगा वायरलेस माउस, ये भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो आप यहां पे देख सकते हैं मेरे पास एचपी का एक वायरलेस माउस है। तो अगर आपके पास कोई भी कंपनी का माउस है तो कोई दिक्कत नहीं, सेम प्रोसेस है मोबाइल के साथ कनेक्ट करने का। तो चलिए हम माउस को बाहर निकाल लेते हैं डब्बे से। तो यहाँ पे आपको एक सेल आएगा, उसके बाद यहाँ पे माउस आ जाएगा, उसके बाद एक USB आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, पहले सेल तो आपको लगा देना है, तो इसके साथ एक चीज और आपको कनेक्ट करना पड़ेगा, तभी आपके मोबाइल में माउस वर्क करेगा। तो आप बाजार से कोई भी नॉर्मल ओटीजी केबल ले लेंगे और 30 से 40 रुपये में देगा, उसे आप खरीद लेंगे। खरीदने के बाद ये जो आप USB देख रहे हैं और ओटीजी में आपको लगा देना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हम यहाँ पे ओटीजी के साथ कनेक्ट कर दिए हैं USB को। आपको एक चीज़ ध्यान में रखना है, अगर आपके पास टाइप सी फ़ोन है तो आपको टाइप सी ओटीजी आपको ले लेना है। अगर आपके पास माइक्रो USB वाला फ़ोन है तो आपको जो है माइक्रो USB एक ओटीजी ले लेना है। लेने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं, आप जो भी मोबाइल में कनेक्ट करना चाहते हैं माउस को, उस मोबाइल को यहाँ पे अपने पास ले लेंगे। लेने के बाद यहाँ पे सेटिंग में जाना है, सेटिंग को ओपन कर देना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आप जो है सर्च भी कर सकते हैं, एक ओटीजी का ऑप्शन आएगा, नहीं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं अदर नेटवर्क्स एंड कनेक्ट का ऑप्शन आएगा। जब इस पर आप क्लिक करेंगे तो नीचे में आपको एक ओटीजी का ऑप्शन दिखाया जाएगा, तो आप इसे यहाँ से भी एनेबल कर सकते हैं। तो अगर आपको यहाँ पे सर्च बार दिया गया सेटिंग में, तो सर्च बार में आपको लिखना है ओटीजी। ओटीजी लिखने के बाद फर्स्ट नंबर पे आ जाएगा, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो नीचे में देखिए एक ओटीजी का ऑप्शन है, तो इसे आप ओटीजी को ऑप्शन को एनेबल कर देंगे क्लिक करके। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ओटीजी मेरा एनेबल हो गया। जब ओटीजी आपका एनेबल हो जाए तो ये जो हमने USB पोर्ट और ओटीजी को कनेक्ट किया है, इसके बाद जो आप जहाँ पे चार्जर लगाते हैं वहीं पे इसको कनेक्ट कर देना है। तो चलिए हम यहाँ पे कनेक्ट कर देते हैं। कनेक्ट करने के बाद आपको माउस लेना है, तो थोड़ा सा बैक साइड करना है और बैक साइड करने के बाद यहाँ पे आपको दो बटन दिए जाते हैं, एक है ऑन एक है ऑफ का। तो चलिए हम माउस को ऑन कर लेते हैं। ऑन करने के बाद ये देखिए लाल वाली लाइट, रेड लाइट जल जाएगा। इसके बाद यहाँ पे एक बटन दिया गया है कनेक्ट का, तो कनेक्ट के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपका सफलतापूर्वक जो है माउस के साथ मोबाइल फ़ोन कनेक्ट हो जाएगा।
तो आप यहाँ पे देख सकते हैं अच्छी तरीके से यहाँ पे वर्क कर रहा है मेरा माउस फ़ोन के साथ। यहाँ पे सेटिंग पे हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देखिए कितनी अच्छी तरीके से यहाँ पे माउस काम कर रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे क्लिक किया तो इस तरह से यहाँ पे आप इसे फ़ोन के साथ जो है माउस को उपयोग कर सकते हैं। तो यहाँ पे प्ले स्टोर पे ओपन कर दिए हैं। तो यहाँ पे प्ले स्टोर पे जो भी एप्लीकेशन डाउनलोड करना है आप माउस से ही पूरा एक्सेस कर सकते हैं अपने Mobile phone को।
तो इस तरह से अपने
वायरलेस माउस को फ़ोन के साथ कनेक्ट करके आप इसे यूज कर सकते हैं, इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको ये एचपी का वायरलेस माउस लेना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, जाके आप ले सकते हैं। वो जो ओटीजी केबल है आप किसी लोकल मार्केट से भी आप ले सकते हैं। अगर आपके पास टाइप सी फ़ोन है तो आप टाइप सी ओटीजी ले लेंगे, आपके पास माइक्रो USB वाला फ़ोन है तो वो ओटीजी आप ले लेंगे। अगर आप इसे बंद करना चाहते हैं तो फिर से सेटिंग में जाएंगे, यहाँ पे ओटीजी को बंद कर देंगे। उसके बाद माउस में जो पीछे की साइड ऑन और ऑफ का बटन दिया गया है उसे बंद कर देंगे तो आपका जो है माउस बंद हो जाएगा। यह माउस लगभग आपको साढ़े पाँच सौ से लेके छः सौ रुपये तक में आपको मिल जाएगा। चाहे तो आप ऑनलाइन भी ले सकते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा और आप मार्केट से भी जाके ले सकते हैं। तो इस तरह से अपने वायरलेस माउस को फ़ोन के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। तो वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं और चैनल पे नए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए।